हारुफिक्स सैमसंग नोट एट ओडियो एंड वीडियो कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सुवागर अगर अब सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में ओडियो एंड वीडियो कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों ओडियो कॉल भी काम नहीं कर रहे है वीडियो कॉल भी काम नहीं कर रहे है ठीक है ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है तो फिर आप ये वीडियो को पूरा जरू तो देखे मैं आपको डोनों का solution एक ही साथ में बताऊंगा solution करने के बाद ही आपका जो problem में जाके solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप online प device में चेक करते हैं अगर दोस्तों audio and video call काम नहीं कर रहे तो हो सकते हैं दोस्तों आपकी device में call वेरिंग बगरा enabled हो ठीक है तो एक बार जाएए सेटिंग पर को बेरिंग यहां पर supplementary service में जाये call बेरिंग और call forward दोनों को ही चेकख करें ठीक है voice call and video call को दोनों के दोस्तों यहां पर आपको चेक करना है voice call का call bearing ओफ अफ होना चाहिए साथे साथ वीडियो कॉल का कॉल बेरिंग डिसेबल होना चाहिए उसके साथे साथ में आपको कॉल फोरवाडिंग भी चेक करना है वोईस कॉल भी आपका यहाँ पे जो है ओफ होना चाहिए और वीडियो कॉल भी ओफ होना चाहिए ठीक है उसके बाद नेट्रोग आपको चेक करना है पहले आपको यह सारे चेक करना है और उसके बाद मोबाइल रिचार्च भी चेक करना है मोबाइल पे रिचार्ट होना जरूरी है और सादे साद नेट्रोग चेक करना है ठीक है अगर नेट्रोग में कोई भी प्रॉब्लम है तो सेटिंग पर जाके स्क्रॉल डाउन करके जेनरल मेनेश्मेंट पे जाए reset में क्लिक करके reset network setting पर जाके reset setting पर क्लिक करके mobile password भर दीजिये आपका network setting reset हो जाएगा उसके बाद जाए connection पर connection पर जाने के बाद दोस्तों आपको mobile network पर click करना है network mode select करना है कौन सा network अच्छा है वो आपको यहापर select कर देना है vault enable नहीं है तो vault enable करें network को 4G mode पर set करें ठीक है Wi-Fi calling आपको burn करके राखना है अगर Wi-Fi connect हो जाते तो Wi-Fi के calling यहाँ पर set हो जाएगा तो आपको कई सारे डिक्कते हो सकते हैं Wi-Fi calling burn करना है उसके बाद final solution पर जाना है apps में क्लिक करना है सबसे पहले तो आपको नीचे के तरफ आना है और phone service पर जाना है phone service पर जाने के बाद storage पर जाके clear data पर click करना है okay करना है clear data करने के बाद आपको permission पर जाना है और सारे permission आपका allow होना चाहिए सारे permission allow करने के बाद बेक करना है उपर की तरफ जाना है और यहाँ पर केमरा पर क्लिक करते हुए आपको क्या करना है सेम प्रोसेस ठीक है इस्टोरेज पर जाना है clear data पर click करना है okay कर देना है data clear करने के बार आपको बेक करना है उसके बार इसका permission allow करना मत भुलिए सारे permission allow कर दीजे permission allow करने के बार device को restart करें and then check करके देखे problem solve हो चुका होगा ठीक है तो इस तरह के से दोस्तो voice call and video call problem यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं ठीक है audio call आपका काम नहीं कर रहे तो simply आप इस solution को follow up कर सकते हैं by any chance अगर आपको कोई भी problem आते तो software को update कर लेना software update करने के बाद दोस्तों सारे problem आपका fixed हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से दोस्तों आप अपनी problem को fix कर सकते हैं उमीड करते हैं video आपको पसंदे होगा thanks for watching